वेलकम तो चैनल इन फोकस स्टुटी इस वीडियो में बीसी ओसी ओसी तर्टी तर्टी थी विच इस बिजनस लॉग इसके मुश्च इंपॉर्टन कोशन करने वाले और यह मैं गैरेंटी देता हूं जो जो कोशन बताऊंगा उससे बाहर कोशन नहीं आएंगे यह मेरी गैरे इसके में आएंगे जरूर आप इसके में आपने देख लिए होगी तो वह इना फोगी आपके लिए मैं दुबारा एप लोट कर देता हूं क्योंकि यूटूब कभी क्या करता है रिकमेंड नहीं करता और आप गड़त वीडियो देख लेते हो ठीक है इसके में को बहुत अ क्या है नहीं वाला बिकम् छे इह यह बने हुए है तो उसके कॉशन देए परहों वहाल जूके एक सेबस्ट नार्ण होते हैं तो और सारी ओग्रीमेंट लिए यह दो और यह दो गिने करने तो उसके साथ हमिए डिट करने ग है इसको बताया भी था और हमारी बस casual agreement हुई थी ना हमने कोई contract किया था तो इसमें क्या होगा यह वैलिड नहीं होगा थीक है यह बस agreement था हमारे भीच ठीक है इसके लिए कोई ना तो हमने paper पर साइन किये ना कुछ किये तो ये अग्रिमेंट ही होगा ओविसी बात वे तो नहीं जाएगा तो ये हो गया दूसरा अगर हम दूसरा एक्जामपल लेते हैं मान लो मैंने किसी कंसल्टन को हाइल किया ठीक है मेरे लिए काम करने के लिए अगर मैंने सको पे करने से मना कर दिया तो वो मेरे पर केस कर सकते क्योंकि आमने कॉंट्रेक्ट किया हुआ है ठीक है तो यह हो जाएगा सो अगर्ट इस लेगली बाइंदिंग विरस एन अग्रिमेंट इस तुपकली नॉट इंफोस्ट वाइ दिल लॉट टिक है समझ गया होगे हुपस आप बहुत अच्छे समझ गया होगे क्योंकि सरीजी कोई सम्झाही ने सकता था तो देखो ओविसी बात है कोई भी लिट, वह होगे होगे जो विट से अच्छा पास नहीं कर सक्ता नहीं है ठीक है ए ज्यनला स्टनीमेन आ अच्छे वर्वि वट कर दिल सोलके कल इस sizes by the Maxime Naimur that not a habit which means that no one can give what he himself has not in other words, select can't give the buyer of the goods a better title so those goods that he himself has given okay then you will need to read it next question is what is a contract explain essential element of contract giving suitable example so question has come two I think तेखे है और भी previous semester June 2022 वाले में भी आया होगा था So contract क्या होता है इसके essential क्या क्या होते है So contract क्या होता है? Agreement होता है Inforced by law, lawful proposal होता है By the one party and the other party must accept Promiser or Promises जिसको भोलते है There must be a lawful consideration Lawful consideration होना चाहिए An agreement may be oral or written होना चाहिए An agreement may be without consideration If it is made out of a nature law A faction between close relative पर दीकिन कापिशिटिटी तो कोंट्रेक्ट सक्ष्टन हैं इन फैस्टे कहा थे अन गेंचे अन लाइविल अब्जेक्ट नहीं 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 लिच टॉ इसके क्या है इसके वो थे फिर एंडलेमेंट is the restraint of trade is void comment on this statement mentioning the exception exception if any ठीक है कोई exception है तो बता दीजिए discuss the essential of a contract of bailment and state the right and duties of bailie ये question आया हुआ है ठीक है ये question मिलब इसी से question पिछली बाद जो paper गए तो इस PDF से most of question आयता है I think जो हमेरे पर option होते है ना लेका हमें 8 question में से 5 करने होते है तो 8 में से 6 या 7 question इस PDF से आयए थे तो आप सोच सकते है PDF कितनी है explain the exception to the rule no consideration no contract consideration ही नहीं होगा तो contract नहीं होगा और वैसी बात है सही है इसका आप explain करके लिग देना फिर distinguish between fraud and misrepresentation fraud में और misrepresentation में difference क्या होता है like fraud अलग चीजिए होते है misrepresentation क्या होता है कि हम चीजों को गलत दिखा देते हैं यह गलती से दिख जाता है what are the what are their effect on our contract contract pin क्या effect पढ़ता है वो बता रहा है define mistake explain various type of mistake mistake क्या होता है and mistake कितने type के होते है वो बताना है आपको who is finder of good finder कौन होता है explain the right and duties of finder of goods ठीक है finder कौन होता है finder of goods कौन होता है क्या के duties होते हैं क्या के rights होते हैं और इसी से रेलेटेट एक और कोशन आया था what is mean by good in contract of sale यह जुलाइ जुन 22 में आया था explain various types of goods ठीक है यह कोशन आया हुए तो देख लिए इसको 9th question who is unpaid seller short note में आया हुए तो unpaid seller explain the right of unpaid seller अगेंस्ट दा बायर पर्सनली इलावन कोशन एक टेंड डिफ्रेंशेट बिटून बेल्मेंट और प्लेस्ट यह शॉट नोट में आ सकता है इसको देख लिए ना discuss the duty of belly उपर भी हमने discuss के था बेली की duty के बारे में explain the various modes of discharge of a contract और जो discharge of contract के कहके modes होते हैं वो आप देख लिए ना कौन-कौन से तरीके इन जी से जो contract और discharge हो सकता है एफे define consideration हमने देखा था consideration और contract दोना एक तुसे related होते हैं are there any cases where a contract without consideration is valid explain with example ठीक है ऐसा कोई case होता है कि contract without consideration valid होगा जो मैंने भी बताया आपको ठीक है तो देख लेना इसको state the right and duties of an agent अच्छा कोशन है short note में आ सकता है ठीक है देख लिख के जाना इसको अच्छे से define partnership what are the essential characteristics of partnership easy question is partnership उपको पता होगा क्या होता है what are the right and duty of a partner जो partner होता है इसके rights क्या होते हैं तो अब उसको उसके लिए court नहीं जा पाओगा ठीक है तो यह हो जाए who is minor जो minor जो कोई business है उसके पापा कर रहे है वो उसके पापा मरे गए तो बचा जो family का member होई business चलाएगा ठीक है तो minor चला सकता है ठीक है कुछ laws है आप देख लेना आप when is a minor libel for contract if a minor misrepresent his is what is the legal effect तो यह question book में डिक्टो ऐसे दिया हुआ है आप जाके check out कर सकते है can a minor be a partner in partnership form explain his rights and liabilities under the law of partnership ठीक है क्या अगर कोई minor है वो बन सकता है partnership firm में partner अगर है तो इसके right और liability क्या क्या हो बताइए what do you mean by implied authority of a partner indicate the cases where a partner has no implied authority ठीक है 20 question है define contract of indemnity or and contract of guarantee define sale and agreement to sale दोने में difference क्या होते है यह बी बता देना आप explain the essential of valid contract जो उपर हमने देखा था भाही question है बागे difference वाले question अच्छे से करके जाना avoid illegal contract express and implied contract executed and executory contract contract of a sale agreement of a sale conditional warranty contract of indemnity and contract of guarantee ठीक है फिर क्या है correlation and undue influence misrepresentation और fraud यह difference है जो आ सकते हैं बागी short notes आप देख लेना यह ठीक है discharge by breach of contract duties of a baili consideration ठीक है quantum merit is irrevocable agency unfit seller ठीक है तो यह हमारे कुछ questions थे जो paper के point of view से बहुत ज़्यादा important है यह सारे आपको question अच्छे से करके जाने है इससे बाहर question नहीं आएगा मेरी guarantee इस इस में से question आएंगे जो hundred marks है तो obviously बाते cover हो जाएगा अब pass होना है तो यह question चल अच्छे से कर लो obvious बाते pass हो जाओगे ठीक है तो हुपस आपको यह video अच्छे लगी हो अगर video अच्छे लग तो video को like करना चनल को subscribe कर देना एक और आप assignments को करके जा सकते हो assignments से भी question repeat होते है बद इसी में से आएगा like assignment भी कहीं अलग से बनाके इनी में से आप match कर लेना questions assignments भी नहीं मिस्ते होंगा प्रिवेश से की एक video है वो में पिंच कर दूँगा वो भी आप देख लिए ठीक है